जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे हैं होंगे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। तो आज मैं गणेश ले गणेश जी की एक कहानी लेकर आई हूँ जो कि अमर सुहाग के लिए हैं, अमर सुहाग और अमर पीहर की। तो भगवान गणेश जी की, जैसे कि आप जानते ही हैं कि भगवान गणेश जी की पूजा सबसे पहले की जाती है। महिलाएं खासकर अपने पति की लंबी आयु के लिए भगवान श्री गणेश जी की पूजा करती हैं। और <clears throat> ऐसी मान्यता है कि गणेश जी की पूजन करने से पति की लंबी आयु होने के साथ साथ ससुराल पक्ष हमेशा खुशियों से भरा रहता है, वहाँ कोई दुख दरिद्रता नहीं आती है कभी भी। और तो चलिए आइए जानते हैं सुहाग लम जानते हैं सुहाग की लंबी आयु को देने वाले भगवान गणेश जी की अद्भुत कहानी। एक समय की बात है, एक भाई बहन रहते थे और बहन का ये नियम था कि वह अपने भाई का चेहरा देखकर ही खाना खाती थी। वह हर रोज़ सुबह उठती और जल्दी जल्दी सारा काम निपटाती और फिर अपने भाई के घर जल्दी से जाती और अपने भाई का मुख देखने के लिए मुख देखकर घर आ जाती थी। एक दिन रास्ते में एक पीपल के नीचे गणेश भगवान जी की मूर्ति रखी थी। उसने भगवान जी के सामने हाथ जोड़कर कहा कि हे भगवान, मेरे जैसा अमर सुहाग और अमर पीहर सभी को दीजिएगा। यह कहकर वह आगे बढ़ जाती थी। जंगल की झाड़ियों के कांटे उसके पैर में चुभा करते थे जब वह अपने भाई के घर जाती थी। एक दिन वह भाई के घर पहुंची और भाई का मुंह देखकर बैठ गई। तो भाभी ने पूछा, पैरों में क्या हो गया? यह सुनकर उसने भाभी को जवाब दिया कि रास्ते में जंगल के झाड़ियों के कांटे गिरे हुए थे, वो मेरे पैरों में चुभ गए। जब वह वापस अपने घर आ गई तब भाभी अपने पति से कहा, भाभी अपने पति से कहने लगी, मतलब उसके भाई से कहने लगी कि रास्ते को साफ करवा दो, आपकी बहन के पैर में रोज़ कांटे चुभते हैं और बहुत सारे कांटे चुभ गए हैं। भाई ने तब कुल्हाड़ी लेकर सारी झाड़ियाँ काट कर साफ कर दी। रास्ता तो साफ हो गया, लेकिन वहाँ से गणेश जी का स्थान भी वहाँ से हट गया। यह देखकर भगवान बहुत गुस्सा हो गए और उसके भाई के प्राण हर लिए। लोग अंतिम संस्कार के लिए भाई को लेकर जब जा रहे थे तब उसकी भाभी रोते हुए बोली, कहने लगी सभी से हाथ जोड़कर कि थोड़ी देर रुक जाओ, उसकी बहन को आने दो, वह अपने भाई का मुंह देखे बिना नहीं रह सकती है, उसका यह नियम है। तब लोगों ने कहा, आज तो वह अपने भाई का मुख देख लेगी, कल कैसे देखेगी।
तो कल कैसे देख लेगी। रोज की तरह बहन अपने भाई का मुंह देखने के लिए जंगल में जब निकली तब जंगल में उसने देखा कि सारा रास्ता साफ हुआ है और वहाँ जब आगे बढ़ी तो उसने देखा कि सिद्धि विनायक को भी वहाँ से हटा दिया है, गणेश जी की मूर्ति भी वहाँ पर नहीं है जहाँ हुआ करती थी। तब उसने जाने से पहले गणेश जी को एक अच्छे स्थान पर रखकर उन्हें स्थान दिया और हाथ जोड़कर बोली, भगवान मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पीहर आप सबको दीजिएगा। यह बोलकर वह आगे निकल गई। भगवान तब सोचने लगे कि अगर इसकी बात हमने नहीं सुनी तो हमें कौन मानेगा, कौन हमें पूजेगा। तो तब सिद्धिविनायक ने उसे आवाज़ दी और कहा, हे बेटी, खजेड़ी की सात पत्तियां लेकर जा और उसे कच्चे दूध में घोलकर अपने भाई के ऊपर छींटा मार देना, वह उठकर बैठ जाएगा। यह सुनकर जब वह बहन पीछे मुड़ के देखने लगी तो वहाँ कोई नहीं था। फिर वह यह सोचने लगी कि ठीक है, जैसा सुना वैसा कर लेती हूँ, क्या जाता है। फिर वह सात खचेड़ियाँ की पत्ती लेकर अपने भाई के घर पहुंची। उसने देखा वहाँ कई लोग, काफ़ी भीड़ इकट्ठा हुई थी, कई लोग बैठे हुए थे, भाभी बैठी हुई रो रही थी, भाई की लाश रखी थी। तब उसने उस पत्तियों को बताए नियम के अनुसार तहत भाई के ऊपर इस्तेमाल किया। जब भाई के ऊपर उसने उन पत्तियों को कच्चे दूध में मिलाकर छिड़का तो भाई उठकर बैठ गया और बोला, अपनी बहन से कहने लगा कि बहन, मुझे बहुत ही गहरी नींद आ गई थी। तब बहन ने कहा कि भाई, ऐसी नींद किसी दुश्मन को भी ना आए, और सारी बात अपने भाई को उसने बता दी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी न्यू वीडियो के साथ। तो जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय गणपति महाराज की।